आवास के जादूगर तो आपनी कई देखे होंगे, लेकिन हम आज आपको एक ऐसे जादूगर से मिलवाने जा रहे हैं, जो अपनी जादूई आवास से अलग अलग पक्षियों की आवास निकाल भी सकते हैं, और उनसे बात भी कर सकते हैं, हरान मत हो ये, देखिये और इन साहब का ये हुनर देखकर यहीं शब्द जहन में सबसे पहले आते हैं, कभी गोरया की आवास तो कभी उल्लू की, जनली पुत्ते से लेकर किंग फिशर पक्षि की आवास, तोते से लेकर सारस की आवास, ये वो तमाम आवासे हैं जो ये शक्स हुवहू निकाल दहा है अब हम आपकी पहचान जरा इस बर्ड मैन से करवा देते हैं, जी हाँ, बर्ड मैन, महराश्टर के चंदरपुर से ये चनाब बर्ड मैन के नाम से ही चाने जाते हैं, हाला कि इनका असल नाम सुमेद वागमारे है, ये ना सिर्फ पक्षियों की भाशा बोलते हैं, बल्कि उन्हें समझते भी हैं, अब जरा सुनिए जंगली मुर्गे की आवाज, किसे शक होगा कि जंगली मुर्गे की ये आवाज है, या फिर किसी इनसान की? इस तरह के ते को आवाज दिकालता है, या उसकी दो सोसो? बर्ड मैन सिर्फ सारस तोते और जंगली मुर्गे की ही नहीं, बल्कि दो सो से ज्यादा पशू और पक्षियों की आवाज हू बहू निकाल लेते हैं, सुमेद महाराष्ट के हिंगोली के रहने वाले हैं, लेकिन फिलहाल चंदरपुर के ताडोबा टाइकर रिजर्व में पशू पक्षियों को लेकर जंजाकर्ती का काम कर रहे हैं, पक्षियों की आवाज निकालकर बड़े ही अनूठे तरीके से ये परेटकों को जागरुक कर रहे हैं, सुमेद के इस आवाज निकालने की कलाका हर कोई कायल है, पर ये तक बड़े ही चाव से सुमेद की बातों को सुनते हैं, हमें एक सीख मिल रही है कि हर अलग-अलग पक्षि का आवाज, एक हादी डरे हुए पक्षि का आवाज या कोई जानवर का आवाज कैसे होता है, मवेश्यों को चराने ले जाते समय सुमेद ने आवाज निकालना शुरू किया था और अब वो बर्ड मैन की नाम से मश्यूर हैं, ताडोबा टाइकर डिजर्व यू तो बागों के लिए जाना जाता है, लेकिन फिल्हाल इस बर्ड मैन की चर्चा भी खूब हो रही है, विकास राजूर कर चंदरपूर, गुट निउस टुडे,